पहाडी छेतर के सक्रे और उबल खाबल रास्तों पर खच्चरों का उपयोग समान ढोने के लिए और सवारी को ढोने के लिए किया जाता है क्यूंकि ये रास्ते सक्रे होते हैं और एक तरफ पहाड तो दूसरी तरफ बहुत गहरी खाई होती है खचर खाई को देखकर डरेना इसलिए उनकी आँखों के साइड में एक चीज बांदी जाती है जिससे वे अपने बगल की गहरी खाई को देख नहीं पाते हैं और सीधे दिखने वाले रास्ते पर चुप-चाप चलते रहते हैं दोस्तों हम लोग भी जब किसी लक्षिप या उद्देश की ओर बढ़ते हैं तो बहुत सी ऐसी बातें और विचार हमारे आसपास होते हैं जो हमें डरा और घबरा सकते हैं और रुकावट का कारण बन सकते हैं इसलिए आउशक है कि हम उन सारी बातों को अपने उपर हावी न होने दें और ना ही उनसे विचले थों लिकन अपने लक्षिप और उद्देश की सीधे रास्ते पर चलते रहें बैबिल में लिखा है क्या तुम नहीं जानते कि दौल में दौलते सभी हैं पर तुम इनाम एक ही ले जाता है तुम वैसे ही दौलो की जीतो